आप लोगों की स्क्रीन के सामने एक शख्स दिख रहा होगा, इनका नाम है manoj muntashir और अभी चर्चा में इसलिए बने हुए हैं क्योंकि एक आदि पुरुष मूवी आई हुई है और इसमें इन्होंने डायलॉग लिखे हुए हैं, तो डायलॉग के कारण इनकी आलोचना की जा रही है। तो आज हम लोग manoj muntashir के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इनका किस तरह से पारिवारिक बैकग्राउंड है, शिक्षा किस तरह से है, इनका करियर किस तरह से रहा है, इनकी जो डायलॉग या आप देखिए मूवियों में इन्होंने गाने दिए हुए हैं, या आप देखिए इन्हें पुरस्कार भी मिले हुए हैं, उन पुरस्कारों पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और पिक्चर देख लीजिए, इनका परिवार है, ये आप देख रहे हैं। और manoj muntashir की अगर हम लोग बात करें तो manoj muntashir इनका शुक्ला है, ये याद रखिएगा। manoj muntashir का जन्म सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर को गौरीगंज अमेठी उत्तर प्रदेश में हुआ और इनके अमेठी से हैं। और आप लोगों को मालूम होगा कि इनके टारगेट पर हमेशा गांधी परिवार रहता है। एक बार उत्तर प्रदेश को आप लोग देख सकते हैं, ये आप देखिए उत्तर प्रदेश है, लखनऊ इसकी राजधानी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती, राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली। और आप देखिए यहाँ विधानसभा में चार सौ तीन सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें सौ सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं, लोकसभा में अस्सी सीटें हैं। तो काफी राजनीति की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण राज्य है उत्तर प्रदेश। और manoj muntashir का असली नाम मनोज शुक्ला है। यहीं से उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा पूरी गांव से, और बचपन से ही उन्हें पढ़ना लिखना पसंद था। नई नई कविताओं की रचना करना उन्हें बेहद पसंद था। मनोज का मानना है कि उन्हें कविताएं लिखने के लिए उर्दू जानने की जरूरत है, इसलिए उन्होंने उर्दू सीखी और वे अपने दोस्तों को मुशायरा में ले जाते वे अपने दोस्तों को मुशायरा में ले जाते थे और वह खुद की लिखी कविताओं का प्रदर्शन भी करते थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से स्नातक किया। उन्नीस सौ पचासी के बाद मनोज के पिता ने अपनी नौकरी छोड़ दी। उसके बाद उनकी मां ने घर के खर्चों का जिम्मा उठाया और एक स्कूल में शिक्षक के रूप में काम करना शुरू कर दिया। और आप देखेंगे अगर हम लोग इनकी कैरियर की शुरुआत की बात करें तो अपनी स्नातक स्तर की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में नौकरी की तलाश में वो मुंबई पहुंचते हैं और मुंबई जाने से पहले उन्होंने इलाहाबाद में एक सौ पैंतीस रुपये के वेतन के लिए ऑल इंडिया रेडियो में काम किया था। मुंबई जाने से पहले उन्होंने अपने अंतिम नाम बदलकर मुंतशिर रख लिया और मुंबई में उनकी मुलाकात अनूप जलोटा से हुई और जहां से उन्होंने भजन लिखने का काम मिला। हालांकि इससे पहले उन्होंने कभी भी भजन नहीं लिखा था और तभी पैसों की तंगी होने के कारण उन्होंने इस काम को अपना लिया। और इस काम के लिए आप देखें उन्हें कुल तीन हजार मिले और जो उनके जीवन की मुंबई में हुई पहली कमाई थी। और वे कहते हैं कि तीन हजार उनके लिए इतनी बड़ी थी कि वे खुद को अमीर समझने लगे थे।
फिर आप देखते हैं कि दो हज़ार चार में उन्हें फिल्म रंग रसिया के लिए गीत लिखने का मौका मिला। कुछ ही कारण की वजह से यह फिल्म लगभग एक दशक बाद दो हज़ार चौदह में रिलीज हुई। एक बार लगभग सोलह साल पहले स्टार टीवी के एक अधिकारी ने अधिकारी ने उनकी मुलाकात अमिताभ बच्चन से करवाई और फिर उन्हें अमिताभ बच्चन की ओर से साल दो हज़ार पाँच में कौन बनेगा करोड़पति के लिए लिरिक्स लिखने का मौका मिला। कौन बनेगा करोड़पति के बाद आप देखिए उन्होंने reality television show India's Got Talent, Jhalak Dikhla Jaa और इंडियन आइडल जूनियर की पटकथा लिखी। बॉलीवुड में फिल्मों के लिए को कुछ वर्षों कुछ वर्ष लगातार काम करने के बाद उनकी लोकप्रियता बढ़ने लगी। क्या लोकप्रियता बढ़ने लगी। manoj muntashir के द्वारा लिखित कुछ लोकप्रिय गीत हैं, जैसे आप देखें फिल्म एक विलेन के लिए गलिया, ये दो हज़ार चौदह में, फिल्म बाहुबली के लिए the beginning दो हज़ार पंद्रह, फिल्म जय गंगाजल दो हज़ार सोलह, फिल्म दो लफ्जों की कहानी कुछ तो है दो हज़ार सोलह, फिल्म रुस्तम में दो हज़ार सोलह, और आप देखिए film M S Dhoni the untold story दो हज़ार सोलह, फिल्म हाफ गर्लफ्रेंड फिर भी कभी दो हज़ार सत्रह, film Baahubali two the conclusion दो हज़ार सत्रह में आई, फिल्म बाधा साहो ये दो हज़ार सत्रह, फिल्म बत्ती गुल मीटर चालू दिल चाहता है दो हज़ार अठारह, और आप देखिए फिल्म जीनियस दिल मेरा ना सुनी दो हज़ार अठारह, फिल्म कबीर सिंह दो हज़ार उन्नीस, फिल्म केसरी तेरी मिट्टी दो हज़ार उन्नीस, इसके लिए इन्होंने गीत भी लिखे। और आप देखेंगे इन्हें सम्मान और पुरस्कार भी मिले इनके काम के लिए। फिल्म ए विलेन एक विलेन दो हज़ार पंद्रह के गीत गल, गलिया के लिए गालिया के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए अरब इंडो बॉलीवुड अवार्ड मिला था। Indian television award for best script non fiction show India's Got Talent दो हज़ार चौदह के लिए मिर्ची म्यूजिक अवार्ड भी मिला। फिल्म हाफ गर्लफ्रेंड दो हज़ार चौदह से फिर भी तुमको चाहूंगा के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए श्रोताओं की पसंद का पुरस्कार मिला इन्हें। फिर आप देखेंगे कि फिल्म एक विलेन दो हज़ार पंद्रह के लिए श्रोताओं की पसंद का एल्बम, फिल्म एक विलेन दो हज़ार पंद्रह के गीत गलिया के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत अवार्ड मिला। फिल्म बाधा साहो दो हज़ार पंद्रह के गाने तेरे रस के कमर के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए के लिए the Indian icon film award मिला। दो हज़ार सोलह में फिल्म रुस्तम के गीत तेरे संग यारा के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत हंगामा सरफरस चॉइस अवार्ड मिला। और फिल्म कबीर फिल्म कबीर दो हज़ार उन्नीस के लिए एल्बम के लिए श्रोताओं की पसंद का पुरस्कार मिला। फिल्म केसरी दो हज़ार उन्नीस के लिए critics award of the year I I F A I F A award मिला। अब आप देखिए जो विवाद है इनसे जुड़ा हुआ, विवादित डायलॉग और ग्राफिक्स को लेकर आदि पुरुष फिल्म रिलीज होने के बाद विवादों में घिर गई थी और फिल्म के डायलॉग लिखने वाले manoj muntashir shukla की सबसे ज्यादा आलोचना हुई है। कई लोगों ने फिल्म के डायलॉग को लेकर आपत्ति और गुस्सा भी जाहिर किया है। इनमें आप देखिए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश भूपेश बघेल, आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह समेत कई बड़े बड़े राजनेताओं ने भी इनका विरोध किया है। तो आप लोग कह सकते हैं कि एक शॉर्ट बायोग्राफी, शॉर्ट कहानी manoj muntashir की है। और किसी के बारे में भी जानने की दिलचस्पी हुआ करे तो उनका नाम आप लोग बता सकते हैं, उनके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।